Hello everyone, welcome to maths adda channel. This is special class for all entrance exam of mathematics. तो मैं Abhishek Tiwari, आज हम डिस्कस करेंगे इम्पॉर्टेंट टॉपिक कि कौन से ऐसे बुक हैं जो कि best होते हैं हमारे Mathematics के लिए, यानी कि Mathematics के लिए जितने भी इम्पोर्टेंट बुक हैं आज उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो the best book for mathematics. तो अगर हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, तो जो math's के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो हमारा real analysis है। तो real analysis के लिए वैसे तो बहुत सारे बुक हैं जो आपके लिए यूजफुल हो सकते हैं, बट सबसे इंपॉर्टेंट और इजी मेथड में अगर आपको चाहिए तो आप पोन्नुस्वामी का बुक आप रेफर कर सकते हैं, फाउंडेशन ऑफ मैथमेटिकल analysis. यानी कि आपकी फाउंडेशंस को इतनी मजबूत कर देगा कि आपके, अगर आपको सपोज कुछ भी नहीं आ रहा है math's के अंदर, अगर आप real analysis स्टार्टिंग से लेके एक काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं, क्योंकि उसमें आपको पूरे एकदम ज्योमेट्रिकली बताया है, और दूसरी बात उसको एकदम बेसिक से लेके और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको वहाँ पे मिलेंगे जो कि net और gate में पूछे जाते हैं। वहाँ पे आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलेंगे जो कि जनरली entrance exam में पूछे जाते हैं। और इसके अलावा आप introduction to real analysis, Bartle and Sherbert का बुक भी ले सकते हो, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है जो आप रेफर कर सकते हो। वैसे तो real analysis के बहुत सारे बुक हैं, बट ये दो ऐसे बुक हैं कि जो आपके लिए इनफ होंगे, बट इसमें से आपको सारे टॉपिक नहीं कवर करने कि real analysis के स्टार्टिंग से लेके आखिरी तक आपको सीक्वेंस एंड सीरीज यहाँ से कन्वर्ट लेना है। इसके अलावा वन वेरिएबल का आप डिफ्रेंसिएशन यहाँ से देख सकते हैं। तो यानी कि आपको एकदम प्योर कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको मिलेगा। ठीक है, फिर सेकंड आता है मैट्रिक स्पेस। तो अगर आपको स्पेशली मैट्रिक स्पेस के लिए चाहिए तो आप कुमरेसन सर का बुक ले सकते हैं। कुमरेसन ये भी एक इंडियन ऑथर का बुक है और कुमरेसन इन्होंने काफ़ी ज्योमेट्रिकली तरीके से, बट यहाँ पे आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलेंगे ज्योमेट्रिकल तरीके से। तो इन्होंने इतने अच्छे तरीके से बुक में बस समझाया है, बट हो सकता है यहाँ पे आपको प्रूफ वगैरह ज़्यादा नहीं मिलेंगे, बट जो उनका समझाने का जो डेफिनेशन और जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी अच्छा है। तो आप मैट्रिक स्पेस के लिए topology of metric space S Kumaresan's का बुक रेफर कर सकते हो। थर्ड है मल्टी वेरिएबल। तो जैसे कि real analysis में मैंने वन वेरिएबल के लिए, या फिर हम कह सकते हैं एकदम जो प्योर है उसके लिए आप वहां पे यूज कर सकते हो, बट अगर आपको मल्टी वेरिएबल के लिए चाहिए तो मल्टी वेरिएबल के लिए आप थॉमस कैलकुलस का यूज कर सकते हैं। वैसे थॉमस कैलकुलस में एक बहुत ही इतनी अच्छी बुक है कि अगर आप अप्लाइड के लिए, यानी कि अगर आप कैलकुलेशन और ज्योमेट्रिकली समझना चाहते हैं तो थॉमस कैलकुलस काफ़ी अच्छी बुक है, बट उसमें प्योर कॉन्सेप्ट उतना अच्छा नहीं है। इसके लिए आपको प्योर कॉन्सेप्ट के लिए पोन्नुस्वामी की बुक ही अच्छी रहेगी। लेकिन अगर आपको कैलकुलेशन पार्ट चाहिए, जैसे कि मल्टी वेरिएबल हो गए और वेक्टर कैलकुलस भी इसमें काफ़ी अच्छे से दिया है, लेकिन वेक्टर कैलकुलस के मैं एक अलग से बुक बताऊंगा। वैसे तो आप इसको real analysis और पूरे real analysis के लिए यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो मल्टी वेरिएबल हो, वेक्टर कैलकुलस, वैसे बहुत कन्वर्ट हो जाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपको एग्जाम्पल्स, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। अगर आप थॉमस कैलकुलस का बुक देखते हो तो इतनी अच्छी बुक है कि पूछो मत, आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स और real लाइफ मतलब ज्योमेट्रिकली तरीके से बहुत अच्छे समझा है। इसके अलावा माइकल स्पीवेक का हायर ऑर्डर के लिए ये एकदम आपको एब्स्ट्रैक्ट में मिलेगा, यानी कि काफ़ी एकदम अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होंगे जैसे कि एमएससी वगैरह में होते हैं। नेक्स्ट है कैलकुलस। अगर आपको वन वेरिएबल के लिए कैलकुलस के लिए बुक अगर रेफर करना है तो आप माइकल स्पिवेक का वन डायमेंशनल के लिए यूज कर सकते हैं, ये भी आपको काफ़ी एब्स्ट्रैक्ट में मिलेगा। और इसके अलावा अगर आप real लाइफ से कनेक्ट करके और अगर आप फीलिंग लेके आना चाहते हो तो कैलकुलस गिलबर्ट एक काफ़ी अच्छी बुक है कैलकुलस के लिए। इसमें जो समझाने का तरीका है ना वो इतना प्रैक्टिकली तरीके से है, यानी कि आपको एकदम डिटेल्स में एग्जाम्पल, अगर आप किसी जैसे कि for एग्जांपल एक तो होता है कि आप जैसे net वगैरह के लिए कर रहे हो, तो अगर आप net वगैरह के लिए कर रहे हो तो हो सकता है ये आपको बुक उतनी अच्छी ना लगे, बट अगर आप कैलकुलस सीखना चाहते हैं, कैलकुलस को फील करना चाहते हैं ज्योमेट्रिकली, अगर एक एप्लीकेशंस के तौर पर अगर आपको प्रैक्टिकली समझना है तो गिलबर्ट की बुक बहुत ही अच्छी है। जैसे कि अगर आपको एक मतलब टीचिंग फील्ड में जाना है और आपको अच्छे से मतलब कि फीलिंग करके आपको समझाना है किसी को, तो आप गिलबर्ट की बुक रेफर कर सकते हो। उसमें जो मतलब जो उनका स्टार्ट किया, मतलब किसी भी टॉपिक को जो स्टार्ट करने का तरीका है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और आपको इसमें मतलब जो भी इसके एग्जाम्पल्स वगैरह है ना, सब वो real लाइफ से कनेक्ट करके हैं, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस नहीं जो आपको net वगैरह पूछे जाते हैं, बल्कि real लाइफ से कनेक्ट करके बहुत ही अच्छी बुक है। तो अगर आप पढ़ने के लिए चाहते हो तो इंटरेस्टिंग बुक है, आप इसे रेफर कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है फंक्शनल analysis. अब फंक्शनल analysis ये एमएससी का टॉपिक है, वैसे तो net वगैरह में ज़्यादा क्वेश्चन इसके आते ही नहीं है। हाँ, gate में या फिर अगर आप हायर अगर कोई अच्छे एग्जाम्स अगर आप देखते हो तो वहाँ पे आपका काफ़ी यूज होगा। बाकी हायर Mathematics जैसे कि एमएससी वगैरह में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके एप्लीकेशंस भी बहुत हैं। तो इसके लिए आप introductory functional analysis with applications ये क्रेजिक का बुक यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आता है जनरल टोपोलॉजी। हमने मैट्रिक्स स्पेस देखा, real analysis देखा। अब अगर आप जनरल टोपोलॉजी देखना चाहते हैं, यानी कि इन जनरल टोपोलॉजी। और इसके अलावा अगर आपको लॉजिक वगैरह पढ़ना है, जैसे कि बूलियन algebra, लॉजिक और real analysis कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, तो ये आपको एमएससी लेवल के जो टोपोलॉजी है, इसके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक आपको इसमें मिल जाएंगे। लॉजिक के भी इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे टॉपिक हैं, तो ये बुक आप रेफर कर सकते हो और काफ़ी अच्छी बुक है जेम्स मंकर्स की। नेक्स्ट आता है नंबर थ्योरी। नंबर थ्योरी के लिए आप ये बुक रेफर कर सकते हो, एलिमेंट्री नंबर थ्योरी। ये भी बुक है, इसमें काफ़ी एग्जाम्पल्स हैं, तो इसमें सारे टॉपिक नहीं, क्योंकि अगर आप ये बुक पढ़ोगे तो इसमें बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जो आपके ऑलरेडी बाकी सारे बुक में आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो आपको इसमें से जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है नंबर थ्योरी की वही कवर करना है, बाकी जो आपने जैसे काउंटेबिलिटी वगैरह तो ऑलरेडी आपका हो चुका रहेगा, तो यहाँ से आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट नंबर थ्योरी के टॉपिक है सिर्फ वो आपको यहाँ से रेफर करना है। नेक्स्ट आता है linear algebra. अब linear algebra की अगर हम बात करते हैं तो एलिमेंट्री linear algebra ये एक ऐसी बुक है एलिमेंट्री linear algebra जो कि आपको इतने प्रॉब्लम्स देंगे, और इसमें भी ठीक उसी तरीके से आपको यहाँ पे एप्लीकेशंस होगा और real लाइफ के प्रॉब्लम, उसके यूजेस क्या है, एप्लीकेशन वगैरह इतने बताए हैं कि आपको real लाइफ में उसके एप्लीकेशंस कहाँ होते हैं। बाकी इसमें, अ, एकदम बेसिक लेवल से एकदम, और आपको बहुत सारे एग्जाम्पल होंगे बेसिक लेवल से लेके एकदम अच्छी खासी क्वेश्चन। बट अगर आप थोड़ा एब्स्ट्रैक्ट मैनर में एकदम डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो आपके लिए linear algebra का हॉफमैन एंड कुंजे का बुक काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर ये आप जैसे कि रिसर्च वगैरह में किसी इंटरव्यू के लिए कर रहे हो तो ये आपके लिए अच्छी बुक होगी, क्योंकि एलिमेंट्री linear algebra में आपको इतना अच्छा एकदम एब्स्ट्रैक्ट मैनर में नहीं मिलेगा। नेक्स्ट आ जाता है हमारा मॉडर्न algebra. अब वही मॉडर्न algebra में भी ठीक उसी तरीके से अगर आप इंटरव्यू के लिए जाते हो तो आपको I N हंस्टीन का बुक यूज करना होगा। लेकिन अगर आपको कैलकुलेशन वगैरह जैसे net एग्जाम क्लियर करने के लिए और कॉन्सेप्ट को इजी मेथड में समझने के लिए और उसमें काफ़ी अगर आपको ज्योमेट्रिकली समझना है या फिर real लाइफ के जो एग्जांपल्स हैं वो आपको कॉन्टेम्प्रेरी एब्स्ट्रैक्ट algebra में विद एप्लीकेशंस आपको मिल जाएगी, जो कि गैलियन की बहुत ही अच्छी बुक है। ये भी इतनी अच्छी इंटरेस्टिंग बुक है कि अगर आप पढ़ोगे तो आपको खुद ही बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है फील्ड थियरी। अब फील्ड थियरी के लिए वैसे ही तो आपका जो कॉन्टेम्प्रेरी और हंस्टीन में आपके सारे कवर हो जाएंगे, बट अगर आपको अलग से सिर्फ फील्ड थ्योरी और गैल्वा थ्योरी पढ़ना है तो ये बुक काफ़ी best होगी आपको। वैसे तो इसके लूथर एंड पासी के आपको वॉल्यूम 1, वॉल्यूम 2, वॉल्यूम 3, वॉल्यूम 4 मिलते हैं, जिसमें वॉल्यूम 1 में आपको, अ, मॉडर्न algebra रहेगा, मॉडर्न algebra मतलब ग्रुप थ्योरी, वॉल्यूम 2 में आपको अरे रिंग थ्योरी, वॉल्यूम 3 में आपको जो वॉल्यूम थ्री एक और है, उसमें भी आपको शायद मेरे ख्याल से तो आपको वहाँ पे हाँ मॉड्यूल थ्योरी, ठीक है, तो वॉल्यूम थ्री के अंदर आपको मॉड्यूल थ्योरी है और वॉल्यूम फोर में आपको फील्ड थ्योरी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आप फील्ड थ्योरी का टॉपिक देख सकते हैं। नेक्स्ट आपका कॉम्प्लेक्स analysis. अब कॉम्प्लेक्स analysis के लिए सबको पता होगा, ये कॉम्प्लेक्स analysis के लिए सबसे best बुक है पोन्नू सैमी की, क्योंकि पोन्नू सैमी की जो बुक है ना वो काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में है और काफ़ी अच्छे तरीके से उसमें एक्सप्लेन किया। तो ये बुक सबको पसंद आती है, चाहे वो real analysis की बुक हो चाहे या फिर कॉम्प्लेक्स वेरिएबल के लिए, काफ़ी लोग इसको रेफर करते हैं। और इसके अलावा फिर से वही, अगर आपको एकदम एब्स्ट्रैक्ट में इंटरव्यू वगैरह, क्योंकि ये फॉरेन ऑथर है जिसमें ऑल फोर्स की बुक आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। देखो मैं हर एक के लिए आपको दो बुक बता रहा हूँ, जिसमें एक में एक तो आपके लिए कैलकुलेशन आपके entrance exam रिस्पेक्टिव से रहेगा, और एक बुक जो है अगर आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो इंटरव्यू के लिए आपको एक ऐसी बुक बतानी होती जो कि काफ़ी अच्छी बुक हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे आपको अगर डिफरेंशियल इक्वेशन रॉस की बुक काफ़ी अच्छी बुक है, और अगर आप कैलकुलेशन वगैरह से रिलेटेड चाहते हैं तो आपको सीमंस की बुक काफ़ी अच्छी होगी, differential equation with applications. Next है पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। अब इसमें जो राव के एस का जो introduction to partial differential equation है, ये इतनी अच्छी बुक है क्योंकि इसमें ना काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन gate के भी इंक्लूड किए हैं, यानी कि इसमें जो एग्जाम्पल्स है और आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलेंगे और इस बुक में काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया। तो ये बुक बहुत ही best बुक है पीडीई के लिए। और इसके अलावा अगर आप बिगिनिंग पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन भी बुक रेफर कर सकते हो, बट राव की बुक काफ़ी बहुत ही अच्छी बुक है, तो ये एक बार आप रेफर कर सकते हो, ठीक है, पीडी के लिए। नेक्स्ट आता है इंटीग्रल इक्वेशन। तो इंटीग्रल इक्वेशन के लिए तो एक ही बुक काफ़ी अच्छी है, सबको पता होगा, रायसन राय सिंघानिया का, ये अच्छी बुक है, integral equation and boundary value problem. Next आता है इंटीग्रल ट्रांसफॉर्म। इंटीग्रल ट्रांसफॉर्म के लिए आपको इंजीनियर्स के लिए एक बुक है जिस शिवम मोगी का, ये काफ़ी अच्छी बुक है, इसमें एग्जाम्पल्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे दिए हैं, तो ये बुक आप रेफर कर सकते हो इंटीग्रल ट्रांसफॉर्म के लिए। और इंटीग्रल ट्रांसफॉर्म का बहुत ही एप्लीकेशन है हमारे real लाइफ में। नेक्स्ट आता है न्यूमेरिकल analysis. तो न्यूमेरिकल analysis के लिए ये काफ़ी सिंपल बुक है, न्यूमेरिकल मेथड यंगर और आर के जैन का, तो ये बुक आप न्यूमेरिकल analysis के लिए रेफर कर सकते हो। नेक्स्ट आता है वेक्टर कैलकुलस। अगर आपको वेक्टर कैलकुलस स्टार्टिंग से समझना है और काफ़ी डिटेल में, स्पेशली अगर जो iit jam की तैयारी कर रहे हैं तो iit jam के लिए या gate के लिए ये बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेक्टर कैलकुलस जैन कॉली। तो ये इसमें काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया, तो आप वेक्टर कैलकुलस के लिए ये बुक रेफर कर सकते हो। नेक्स्ट सबसे इम्पोर्टेंट, अगर आप चाहते हो कि आपको हर एक बुक चाहिए तो सॉम सीरीज की आपको हर एक टॉपिक के लिए best बुक मिल जाएगा, चाहे वो कॉम्प्लेक्स analysis हो, चाहे real analysis हो, चाहे एब्स्ट्रैक्ट algebra, तो हर एक टॉपिक के लिए आपको सॉम सीरीज की बुक मिल जाएगी, ठीक है। और ये आपको अगर आप ऑनलाइन खरीदना चाहते हो तो आपको ऑनलाइन भी ये बुक मिल जाएगी, तो ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो। और अगर इसके अलावा आप इस बुक की आपको पीडीएफ फाइल भी अवेलेबल हो जाएगी। तो अगर जिनको भी ये जितने भी बुक मैंने यहाँ पे बताई है, अगर उसका आपको पीडीएफ चाहिए तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो मुझे, मैं आपको इन सारे मतलब जो भी मैंने बुक बताया उन सारे books का मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा। या फिर आप Telegram group पे भी ज्वाइन हो सकते हैं, मैं Telegram group पे ये जो सारे बुक है आपको मैं सेंड कर दूंगा। और ये जो सारे बुक है अगर आप रेफर करते हो तो आप हर एक पर्टिकुलर टॉपिक को काफ़ी अच्छे से डिटेल में आप समझ सकते हो, चाहे आपको वो किसी entrance exam की तैयारी करनी हो या फिर आपको किसी एक subject में परफेक्ट होना है, अगर उस टॉपिक में आपको अच्छे तरीके से समझना है तो this is the best book जो आप रेफर कर सकते हो। मेरे हिसाब से ये सारे बुक एकदम best हैं। तो अगर आपको ये सारे बुक चाहिए तो आप इस नंबर पे Contact कर सकते हो, या फिर इसके अलावा आप Telegram group पे ज्वाइन हो सकते हैं, मैं वहाँ पर आपको सेंड कर दूंगा। तो प्लीज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और जितना हो सकता है अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।